Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके vivo t2x 5g के फ़ोन में data warning notification में दिखा रहा है तो आप data warning को बंद करना चाहते हैं या data warning आप लगाना चाहते हैं अपने फ़ोन में तो कैसे लगाएंगे, या बंद करना चाहते हैं तो कैसे बंद करेंगे, पूरा मैं आप लोगों को सही प्रोसेस बताने वाला हूँ। वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। सबसे पहले आप अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन कर लीजिए, नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है SIM card and mobile network का, जो सेकंड ऑप्शन हमारे फ़ोन में, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे की साइड आपको सिम दिख जाता है, सिम वन सिम टू, आपको जिस पर भी नेट है आपका उस पर क्लिक करना है। सिम वन पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलता है। यहाँ पे data warning का ऑप्शन मिलेगा, नहीं तो आपको डाटा यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। डाटा यूजेज पर क्लिक करने के बाद आपको अपना इंटरनेट ऑन रखना है दोस्तों। इसके बाद यहाँ पे राइट साइड ये देख सकते हैं सेटिंग का आइकॉन दिख रहा है, सेटिंग के आइकॉन पे क्लिक करना है। सेटिंग के आइकॉन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं data warning अभी दिखा रहा है, इसको हम बंद कर देते हैं। अब यहाँ से देख सकते हैं data warning गायब हो गया। तो यहीं से आप लोग data warning को ऑन कर सकते हैं और data warning अगर सेट करना चाहते हैं यहीं से आप लोग data warning भी सेट कर सकते हैं। और डाटा लिमिट भी अगर ऑन है या ऑफ है तो आप लोग यहीं से ऑन ऑफ कर सकते हो।